हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी चैनल हमारा स्टेडी में दोस्तों जैसा कि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक परिक्षा की दस्टी कोड से लाते रहते हैं तो उसी कड़ी में आज हम लेके आए हैं आपके लिए किर्केट का इतिहास आज के इस वीडियो में हम किर्केट के बारे में complete discussion करेंगे और जो जो important question exam में देखे जाते हैंगे उन पर भी discuss करेंगे तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक है किर्केट का इतिहास तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तो किर्केट का खेल सोलमी सताथदी में प्रारंब हुआ था अंतराष्टी मैच 1844 के बाद खेला गया था परंतु आधिकारिक रूप से अंतराष्टी टेस्ट किर्केट 1857 से प्रारंब हुआ था इसका मदलग क्या है कि अंतराष्टी मैच जो है वह 1844 के बाद खेला गया था लेकिन अधिकारिक रूप से अंतराष्टी टेस्ट किर्केट को मानता कब दी गई थी तो वह 1877 में दी गई थी चलिए कुछ और important fact देखते हैं यह खेल मूल रूप से England में विक्षित हुआ था तो जो हमारा किर्केट है वह कहां पर विक्षित हुआ था तो यह England में विक्षित हुआ था किर्केट का कानून पहली वार सहिता वद कब किया गया था तो 1744 में किर्केट के जो कानून है उसको सहिता वद किया गया था MCC की स्थापना कब की गई थी तो MCC की स्थापना 1787 में लौट्स में की गई थी की गई थी यह क्या करती है यह संता यह संता जो है वह किर्केट के कानून का संरक्षक करती है और उसको संसोधन भी करती है चली आगे बढ़ते हैं और कुछ और important fact देखते हैं सबसे पहला अंतराष्टी किर्केट मैच यदि सबसे पहले अंतराष्टी किर्केट मैच की बात की जाए तो किसके बीच हुआ था यह हुआ था सयुक्त राज अमीरिका और कनाडा के बीच हुआ था अठारा सो सततर में इंगलेंड परियाटन टीम ने पूर्ण आस्टेलिया एका दसा के खिलाप दो टेस्ट मैच कहां पर खेले थे अस्टेलिया में खेले थे और दोस्तों ये जो दो टेस्ट मैच खेले थे इसे ही पहले अंतराष्टी टेस्ट मैच की मानता दी गई थी तो किस टेस्ट मैच को पहले अंतराष्टी किरकेट मैच की मानता दी गई थी यदि यह पूछा जाता है तो ये 1877 में जो मैच हुआ थ चलिए कुछ और important fact देखते हैं दोस्तों जो South Africa टीम है उसको test match खेलने का दर्जा कब दिया गया था तो यह दिया गया था 1889 में दिया गया था कब दिया गया था 1889 में South Africa को test खेलने वाले राष्ट के रूप में दर्जा दिया गया था चलिए कुछ और important fact है दोस्तों ऐसे सीरीज आप जानते होंगे बहुत ही famous सीरीज है ऐसे सीरीज की जो सुरुबात हुई थी यह कब हुई थी यह 1882 में इसकी सुरुबात हुई थी तो ऐसे सीरीज किन दो देशों के वीच खेला जाता है तो आपको पता होगा कि यह इंगलें 1971 को अस्टेलिया और इंगलेंड के बीच हुआ था तो जो पहला एक दिवसी मैच हुआ था जो पहला वंडे मैच हुआ था वह पांच जनवरी 1971 को अस्टेलिया और इंगलेंड के बीच हुआ था चलिए आंगे बढ़ते है भारत ने अपना पहला टेस्ट मैच इंगलेंड के खिलाफ Lots में कभ खेला था? तो यह 25 जून 1932 को खेला था भारत ने अपना पहला test match कभ खेला था? England के खिलाफ Lots में खेला था 25 जून 1932 में और इस match में भारती team के कफ्तान कौन थे? कर्नल C.K. Naidu जो थे वो भारती team के कफ्तान थे चलिए आंगे बढ़ते हैं भारत ने अपना पहला टेस्ट मैच 10 फरवरी 1952 को इंगलेंड से जीता था किस से जीता था पहला मैच कब खेला कब था तो यह 25 जून 1932 को खेला था और पहला टेस्ट मैच भारत ने कब जीता तो यह 10 फरवरी 1952 को इंगलेंड के खिलाफ जीता था चलिए कुछ और important fact देखते है भारत की तरफ से test cricket में पहला सतक यदि किसने लगाया था यदि यह पूछा जाता है तो यह किसने लगाया था लाला अमरनाथ ने भारत की तरफ से पहला test सतक लगाया था और किसके खिलाफ लगाया था तो इंगलेंड के खिलाफ मुंबई में यह सतक बनाया था चलिए आंगे बढ़ते हैं आंगे भारत ने अपना पहला एक दिवसी मैच कफ खेला तो भारत ने अपना पहला ODI, One Day International कफ खेला तो यह 13 जुलाई 1974 को इंगलेंड के खिलाफ खेला था किसके खिलाफ खेला था? इंगलेंड के खिलाफ खेला था और भारत के एक दिवसी टीम के पहले कफ़तान कौन थे? तो वह थे अजीद वाडे कर थे चलिए आंगे बढ़ते हैं और कुछ और important fact देखते हैं अंतराश्टी टेस्ट किरकेट में सबसे पहला सतक आस्टेलियाई बल्लेवाज चाल्स बैनर मैन ने 1877 इसवी में बनाया था ठीक है? चलिए आंगे बढ़ते हैं पहला एक दिवसी दोहरा सतक लगाने वाले बल्लेवाज कौन है? तो वह है सचिन तेंदूलकर है यह दोहरा सतक 2010 में गौलियर में दक्षिड आफरिका के खिलाफ लगाया गया था तो पहला दोहरा सतक किस ने लगाया था? सचिन तेंदुलकर ने लगाया था 2010 में लगाया था गौलियर में लगाया था और किस टीम के खिलाब लगाया था तो यह दक्षिड आफरिका के खिलाब लगाया था चलि आगे वड़ते हैं एक दिवसी मैच की एक पारी में सरवाधिक रण बनाने वाले खिलाबी कौन है तो कौन है दोस्तों यह रोहत सर्मा है नोंने कितने रण बनाये थे 204 रण बनाये थे एक पारी में चलिए अगला देखते हैं अंताराष्टी एक दिवसी मैच में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड किसके नाम है तो अंताराष्टी एक दिवसी मैचों में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड भी सचिन तेंदुलकर के नाम है उन्हें कित्ते रन बनाए हैं तो 18,426 रन बनाए है, चलिए कुछ और important fact देखते हैं, जो कि हमारे exam की दस्टी से बहुत ही important है, दोस्तों, और यदि आपने अभी तक चैनल को subscribe ने किया, तो चैनल को subscribe जरूर कर दे, चलिए कुछ और important fact देखते हैं, अगला effect है हमारे सामने, अंतराष्टी किरकेट में सबसे ज़्यादा सतक किस खिलाडी ने लगाए हैं, तो सचिन तेंदुल करने बनाए हैं, सचिन तेंदुल करने अंतराष्टी किरकेट में कितने सतक बनाए हैं, 100 सतक बनाए हैं, इसमें ब अंतराष्टी टेस्ट किरकेट की बात की जाए, तो सबसे आदा रण किस ने बनाए हैं, सचिन तेंदुल करने बनाए हैं, कितने रण बनाए हैं, 15,921 रण बनाए हैं, चलिए आंगे बढ़ते हैं, अंतराष्टी टेस्ट किरकेट की एक पारी में सरवाधिक रण बनाने क रेकॉर्ड किसके नाम है तो दोस्तों यह ब्राइन लारा के नाम में किसके नाम है ब्राइन लारा के नाम है इन्होंने 400 रन बनाए है एक पारी में चलिए कुछ और एक दिवसी विश्व कब जीता था तो 1983 में कपिल देव की कपतानी में जीता था ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं आंगे है उसके बाद जो भारत ने दूसरी बार 2011 में विश्व कब जीता और किसकी कपतानी में जीता तो महिंद सिंग धोनी की कपतानी में जीता है तो भार अंतराष्टी टेस्ट किर्केट की एक पारी में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड किस टीम के नाम है तो यह स्री लंका के नाम है स्री लंका ने एक पारी में 952 रन बनाये थे 6 विकेट के नुक्सान पर और किसके खिलाब बनाये थे भारत के खिलाब बनाये थे चल से ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाडी है इन्होंने कितने विकेट लिये है तो इन्होंने 800 विकेट लिये है चली अगला देखते हैं अंतराश्टी टेस्ट करिकेट की एक पारी में 10 विकेट लेने वाले भारती गेंदवाज कौन है तो वह अनिल कुम्बले है कौन है कुम्बल है चलिए अगला देखते हैं अंतराष्टी एक दिवसी मैच में सरवाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड किसके नाम है तो यह भी दोस्तों किसके नाम है मुथया मुरली धरन के नाम पर है चलिए कुछ और इंपोर्टेंट फैक्ट देखते हैं किरकेट का एक दिव विष्व कफ भारत ने कब जीता था तो यह भारत ने 2007 में जीता था किसकी कपतानी में महेंद सिंग धोनी की कपतानी में जीता था तो दोस्तों किरकेट से रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट जो आज हमनों डिसकस किये जो कि एक्जाम की दस्टी से बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है तो आप इनको अच्छे से पढ़ दिजेगा यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और यदि वीडियो किजेगा और इदी आप चैनल में नए है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब किजे तथा बैल आईकोन को दबाईए ताके हमारे आने वाले वीडियो आप तक आसानी से बहुत सके तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में